हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। तो बेटा हम लोग हमारे control एंड कोऑर्डिनेशन के पार्ट थ्री पे हैं आज, ठीक है। सो इससे पहले हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है सेक्शन ए, सेक्शन बी भी हम डिस्कस कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम section C and section D discuss करेंगे, ठीक है। As I already told you, section E के क्वेश्चंस यहाँ से थोड़े कम बनते हैं, ठीक है, इसलिए I haven't included section E, यानी कि केस बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हम बात करेंगे हमारे लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस की एंड शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस की आज, ठीक है, थ्री मार्कर एंड फाइव मार्कर। चलो तो शुरुआत करते हैं हम हमारे पहले क्वेश्चन से, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन जो हमारा है थर्टी सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। इससे पहले हम थर्टी क्वेश्चंस ऑलरेडी सिर्फ एनिमल वाले पार्ट से कर चुके हैं, ठीक है। So this is the practice that you need to you know do whenever you are going to prepare for your any examination. कम से कम यू नो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ना एक ऐसी चीज होती है जिससे ना आपका कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको आइडिया लग जाता है कि आपको यू नो किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं and how you need to answer them, ठीक है। तो इन चीजों, इस, इसी पर्टिकुलर चीज को ध्यान में रखते हुए ये जो सीरीज है आपके लिए वो बनाई हुई है, ठीक है। तो आप लोग आओ, आप लोग अच्छे से देखो वीडियोस को, ठीक है। कहीं कोई डाउट होता है तो पूछो भाई, ठीक है, क्योंकि ये टाइम में थ्योरी पढ़ना ये सब करना तो वो सब हो चुका, वो टाइम पहले का था। अब आपके पास एक महीना भी नहीं रहा है, है ना। आपका एग्जाम सेकेंड ऑफ मार्च को है and it's already nine today, nine Feb हो गया है आज, ठीक है। तो ये जो वैलेंटाइन वीक चल रहा है, I know इस एज में ना ये वैलेंटाइन वैलेंटाइन बहुत होता है। People use to you rose day, chocolate day, teddy day, I don't know कितने कितने दिन होते हैं ये, ठीक है। हम लोग हमारे टाइम पे भी बहुत किया है, but see you need to create a balance, ठीक है। इस वैलेंटाइन वीक को ना साइंस के या जितने भी आपके दूसरे सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए एज अ वैलेंटाइन आप you know just contribute to that, clear है। ये वैलेंटाइन तो हर साल आएगा, ठीक है, लेकिन टेंथ का जो बोर्ड है ना वो हर साल नहीं आएगा, ठीक है। So just focus on your exams, ठीक है। अच्छे से प्रैक्टिस करो, ठीक है ना, पढ़ो अच्छे से, ध्यान लगा के पढ़ो भाई, टाइम निकालो प्रॉपर, ठीक है। टाइम देखो, टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि भाई हमारा पेपर ना कंप्लीट नहीं हो पाता, ठीक है, ऐसा उनको लगता है कि कम पेपर कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, तीन, अ, घंटे में कुछ ना कुछ दिक्कत रहती है कि ये छूट गया वो छूट गया, तो छूटने वाला तो कभी कुछ होना नहीं चाहिए। You don't have to skip any of the question, चाहे आपके पास यू नो, चाहे ऐसा होता है ना कई बार कि टाइम नहीं होता तो लिख नहीं पाते, तो उसकी स्पीड को इंप्रूव करो ना। और स्पीड इंप्रूव कैसे होगी? जब आप तीन तीन घंटे के पेपर लगाने शुरू करोगे, ठीक है ना। सैंपल पेपर ये आपके पास एक सैंपल पेपर ये है, इसका पीडीएफ भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। ये सब करने के बाद, सोल्यूशंस करने के बाद आप अपने आप से खुद से आप तीन घंटे निकालो, ठीक है, और उस तीन घंटे के अंदर आप पेपर को सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है। आपके लिए तो बहुत अच्छा हो गया, ट्वेंटी मार्क्स तो सिर्फ और सिर्फ आपको एमसीक्यूज से ही मिल जाएँगे। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हैं बेटा तो you can get twenty marks free में, ठीक है, क्योंकि देखो थ्योरी में मार्क्स कटने का स्कोप ज्यादा होता है, क्योंकि ना क्या होता है वहाँ पे आपके पास मान लो फाइव मार्कर क्वेश्चन है, ठीक है, आपको कोई शॉर्ट नोट आ गया सपोज करते हैं हम किसी चीज पे, ठीक है, अब वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे ना टीचर फोर, फोर पॉइंट फाइव देने के चांस होते हैं, लेकिन अगर आपके चार एमसीक्यू सही है तो चार ही नंबर मिलेंगे, पाँच सही है तो पाँच ही नंबर मिलेंगे, राइट। इट या तो क्या होता है ना, या तो ब्लैक है या व्हाइट है एमसीक्यू में, कोई ग्रे नहीं होता बीच में, राइट। तो इसीलिए अपने कंसेप्ट पे अगर वर्क करोगे तो you can do very much you know great in your MCQs. बीस मार्क्स आपके फ्री के हैं वहाँ से, ठीक है ना, आपको लिखना नहीं, आपको मेहनत नहीं करनी, जस्ट रीड करना है एंड ऑप्शन को लिखना है, दैट्स इट, ठीक है। चलिए, और आजकल तो देखो cbse का जो फॉर्मेट है ना वो भी ये कहता है कि हम लोग बच्चों से ज्यादा लिखवाएँगे नहीं, हम उनके कंसेप्ट्स को चेक करेंगे whether their concepts are clear और नॉट, ठीक है। इसलिए आपको फाइव मार्कर में ज्यादातर कैसे क्वेश्चंस मिलते हैं यहाँ पे कि आपको वहाँ पे कुछ ही मतलब एक एक दो दो लाइन लिखनी होती है, है ना, वो डिवाइडेड रहते हैं तीन चार पार्ट्स में, कई बार पाँच ही पार्ट होते हैं, एक एक मार्क कैरी करता है। So these kind of things are, uh, there, right. So they don't want you to कि फोर्सफुली आप लिखो उस चीज को, नहीं, वो चाहते हैं कि आपको चीजें समझ में आनी चाहिए, कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। This is the main idea behind that. चलें, ओके, तो शुरू करेंगे पहला क्वेश्चन। तो भाई हमारे पास हमारी जो एक, अ, गिलहरी है यहाँ पे, ठीक है, तो क्वेश्चन हमारा कह रहा है, coming to the question, a squirrel is in a scary situation, its body has to prepare for either fighting और रनिंग अवे, ठीक है। एक गिलहरी है भाई, वो कैसी है, वो एक स्केरी सिचुएशन में है, ठीक है। अब उसकी बॉडी को या तो लड़ना है या भागना है वहाँ से, ठीक है। अब इसके लिए क्या उसकी बॉडी में इमीडिएट चेंजेस होंगे वो हमें बताना है, ठीक है, so that the squirrel is able to either fight और रन, ठीक है। तो हमारी बॉडी में मैंने आपको देखो क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया है वर्ड क्या, फाइटिंग एंड रनिंग अवे, मतलब कि फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन की बात हो रही है यहाँ पे कहीं ना कहीं। तो आंसर किससे रिलेट कर रहा है, एड्रेनालाईन से रिलेट कर रहा है, एड्रिनल ग्लैंड से रिलेट कर रहा है, राइट। तो ऐसा ही कुछ होने वाला है इसके केस में भी। चलिए तो समझते हैं उस चीज को हम लोग, ब्रश ले लेते हैं, ठीक है, let's just pick this colour and just start writing the answer, ठीक है। तो क्या होगा बॉडी के अंदर, जैसे ही वो एक स्केरी सिचुएशन में होगी वैसे ही क्या होगा बेटा जी, सबसे पहले आपका जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, ठीक है, आपका जो पिट्यूटरी ग्लैंड है it is going to release some kind of hormone. ये क्या करेगा, एक हार्मोन रिलीज करेगा, और जो हार्मोन ये रिलीज करेगा, this hormone is actually going to act on, act on adrenal gland, ठीक है। ये किस पे एक्ट करेगा, हमारे एड्रीनल ग्लैंड पे एक्ट करेगा, और ये जो एड्रीनल ग्लैंड है हमारा बेटा, ये फर्दर क्या रिलीज करेगा, एड्रेनालाईन रिलीज करेगा, जो किसमें हेल्प करता है बेसिकली, जो जिसको बेसिकली हम इमरजेंसी हार्मोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं जिसको हम, जिसको हम इमरजेंसी हार्मोन बोलते हैं, बोलते हैं ना, इसको हम क्या बोलते हैं, इमरजेंसी हार्मोन बोलते हैं। और ये एड्रेनालाईन क्या करेगा, ये एड्रेनालाईन बेसिकली काफी सारे इंपैक्ट उसकी बॉडी में लेके आएगा, जैसे कि उसका जो ब्लड प्रेशर होगा, ठीक है, वो बढ़ जाएगा, हार्ट का जो रेट है, ठीक है ना, हार्ट रेट जो है वो भी क्या हो जाएगा, वो भी इंक्रीज हो जाएगा। रेट ऑफ ब्रीदिंग भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें, ये सारे इवेंट्स उसकी बॉडी के अंदर होने वाले हैं जब वो किसी स्केरी सिचुएशन में फंस जाएगी। तो सबसे पहले आपके ब्रेन के अंदर आपका जो पिट्यूटरी ग्लैंड बैठा हुआ है, क्योंकि उसको मास्टर ग्लैंड बोलते हैं बिकॉज वो control कर रहा है बाकी ग्लैंड्स को, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले देखो, अगर इसको और थोड़ा डीप में मैं लेके जाऊं, सबसे पहले क्या होगा, ये जो भी व्हाटएवर वो सेंस करेगी इस चीज को that there is some you know, uh, kind of danger, okay, uh, ahead of her. तो उस डेंजर को सेंस करने के बाद क्या होगा, उसका ब्रेन क्या करेगा, हार्मोन्स, उसका ब्रेन का पिट्यूटरी ग्लैंड बेसिकली जो है वो हार्मोन रिलीज करेगा। इस हार्मोन का नाम आपको जानना जरूरी नहीं है, बट फिर भी ठीक है ना, the name of the hormone is ACTH, adrenocorticotrophic hormone हमारा होता है ये, ठीक है। You didn't know, you don't need to mention the name, you don't need to know the name, just for your knowledge I am telling you, ठीक है। एसीटीएच रिलीज होगा जो एड्रीनल पे एक्ट करेगा और वहां से एड्रेनालिन जो है हमारा वो रिलीज हो जाएगा, जो हमारा क्या हो गया, इमरजेंसी हार्मोन हो गया है। और इससे की, इसकी वजह से क्या होगा, इसका हार्ट रेट बढ़ेगा, ब्रीदिंग रेट बढ़ेगा, ठीक है ना। फाइनली हमारा जो मसल कॉन्ट्रैक्शन हो सकते हैं, ठीक है, हो सकता है कि भैया उसके मसल कॉन्ट्रैक्शन क्या हो, बढ़ जाए, ठीक है ना, मसल कॉन्ट्रैक्शन, अ, होगा, ये सारी चीजें होंगी which ultimately is going to, या तो वो वहां से फाइट करेगी उस सिचुएशन को या वो वहां से भाग जाएगी, ठीक है। चाहे उसको फाइट करनी है वहां पे भी म-, मसल्स का यूज होना है, ठीक है, जहां उसको भागना है अब तभी मसल्स का यूज होना ही होना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें अंदर धक धक एकदम से, है ना। So that scene is going to be, uh, due to this emergency hormone secreted by your adrenal gland. Clear है? चलिए, why does the flow of signals in a synapse from axonal end of one neuron to dendritic end of another neuron take place, not in the reverse direction? क्या बोल रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है कि साइनैप्स के अक्रॉस हमेशा एक्सोनल एंड से, कहां से? हमेशा एक्सोनल एंड से सिग्नल कहां जाता है? एक्सोनल एंड से सिग्नल दूसरे डेंड्राइट के पास जाता है। कहां जाता है? डेंड्राइट के पास जाता है। रिवर्स डायरेक्शन में ऐसा नहीं हो सकता, क्यों? वाई? ठीक है, अच्छा, अब इसका आंसर क्या है भाई? अब इसका जो आंसर है हमारा वो कहाँ लाई कर रहा है? वो लाई कर रहा है, देखो हमारे पास हमारा जो एक्सॉन होता है बेटा, ठीक है, एक्सॉन का जो एंड है उसको हम एक्सॉन एंडिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? एक्सॉन एंडिंग बोलते हैं। क्लियर है? अब ये जो एक्सॉन एंडिंग है आपकी, इस एक्सॉन एंडिंग के पास प्रेजेंट होता है साइनेप्टिक नॉब। क्या होता है यहाँ पे? साइनेप्टिक नॉब यहाँ पे मौजूद होता है। और ये जो साइनेप्टिक नॉब है, this synaptic knob contains chemicals. इसके अंदर क्या प्रेजेंट रहते हैं? केमिकल्स प्रेजेंट रहते हैं। And these chemicals they are only present in the synaptic knob. ये केमिकल्स हमारे डेंड्राइट में नहीं मिलते, they are only found in the, ये डेंड्राइट में नहीं मिलते। They are not found in the dendrite, they are only found in what, they are only found in your synaptic knob. तो जैसे ही हमारे पास क्या होता है, जैसे ही हमारे पास हमारा एक्सॉन एंडिंग के पास सिग्नल पहुंचता है, ठीक है, एक्सॉन एंडिंग के पास सिग्नल पहुंचता है, वैसे ही सिग्नल जो है हमारा, वैसे ही सिग्नल जो है हमारा वो कहाँ जाता है, वैसे ही वो सिग्नल हमारा पहुंच जाता है हमारे you know synaptic knob के पास। और साइनेप्टिक नॉब के अंदर क्या है, साइनेप्टिक नॉब के अंदर भरा हुआ है केमिकल। क्या भरा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे केमिकल्स प्रेजेंट हैं आपके, ठीक है। और ये केमिकल्स जो कि सिर्फ यहीं पे है, एक्सॉन एंड पे है, इसीलिए ये केमिकल्स यहीं से रिलीज होते हैं, कहाँ पे, साइनेप्टिक क्लेफ्ट में, ठीक है ना। यहाँ से ये जो केमिकल्स हैं ये क्या होते हैं, ये रिलीज हो जाते हैं कहाँ पे, साइनेप्टिक क्लेफ्ट में। और साइनेप्टिक क्लेफ्ट के बाद, साइनेप्टिक क्लेफ्ट के बाद ये कहाँ जाएंगे भैया, ये सिग्नल जो है हमारे वो कहाँ चले जाएंगे, हमारे डेंड्राइट के रिसेप्टार्स के पास। तो दो ही रीजन है इसके पीछे। पहला रीजन तो ये हो गया हमारे पास, क्या रीजन हो गया भाई पहला, पहला रीजन तो ये हो गया हमारे पास कि हमारे जो केमिकल्स हैं वो सिर्फ आपको कहाँ मिलेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ आपको, तो आपके जो केमिकल्स हैं, ठीक है, these chemicals they are only found in the synaptic knob, ठीक है, कहाँ मिल रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ साइनेप्टिक नॉब में मिल रहे हैं, जो कि आपके एक्सॉन एंड पे होता है, ठीक है। दूसरी चीज क्या हो गई, दूसरी चीज ये हो गई हमारे पास कि हमारे पास हमारे जो रिसेप्टार्स होते हैं, ठीक है, रिसेप्टार्स होते हैं for receptors for sensing, for sensing the signal या स्टिमुलस, कुछ भी बोल सकते हो आप, ठीक है। They are only located at, they are only located, they are only located in in the tip, ठीक है, they are only located in the tip या ऑन, we can say हाँ, on the tip, tips of dendrite, ठीक है। डेंड्राइट की टिप्स के अंदर ही आपको क्या मिलेगा, आपको आपके रिसेप्टार्स मिलेंगे, जिसका काम है क्या, सेंस करना, ठीक है। ये जो रिसेप्टार्स हैं, these receptors they are not found, they are not found in axon ending, axon ending, इसीलिए एक्सॉन एंडिंग से, इसीलिए एक्सॉन एंडिंग से डेंड्राइट के पास, डेंड्राइट के पास सिग्नल जाता है, ठीक है, डेंड्राइट के पास सिग्नल जाता है, रिवर्स डायरेक्शन में नहीं जा सकता, क्योंकि यहाँ पे ना रिसेप्टार्स हैं, यहाँ पे ना रिसेप्टार्स हैं और ना ही यहाँ पे केमिकल्स हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीजें यहाँ पे लैक होने की वजह से अपोजिट डायरेक्शन कभी भी नहीं हो सकती। It is only in this direction the transport is possible. Clear है? So this is about your question number 33 that we have. समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर? चले आगे।
Okay, reflex arcs continues to be more efficient for quick responses. Justify this statement. ये कह रहा है आपसे कि रिफ्लेक्स आर्क जो होते हैं वो ज्यादा एफिशिएंट है क्विक रिस्पॉन्स के लिए, इसको जस्टिफाई करो रीजन के साथ में, ठीक है। तो देखो हम लोग जानते हैं कि हमारे पास हमारे जो रिफ्लेक्स, अ, आर्क्स होते हैं बेसिकली, ठीक है, तो रिफ्लेक्स आर्क जो है, रिफ्लेक्स आर्क एक्चुअली में होता क्या है, ठीक है, रिफ्लेक्स आर्क एक पाथवे है, ठीक है, this is a pathway uh, followed inside body या followed within the body, followed within the body, followed within the body during, किसके दौरान, ड्यूरिंग रिफ्लेक्स एक्शन, ठीक है, ड्यूरिंग रिफ्लेक्स एक्शन, ठीक है। तो रिफ्लेक्स एक्शन के दौरान जो बॉडी में पाथ चल रहा है उसको हम रिफ्लेक्स आर्क कह रहे हैं। और ये रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है, ये एक सडन, ये एक सडन रिस्पॉन्स है, सडन, अ, इमीडिएट रिस्पॉन्स है, सडन इमीडिएट रिस्पॉन्स है, ठीक है, जिसके अंदर विदाउट थिंकिंग हमारा ये रिस्पॉन्स है, ठीक है जी, विदाउट थिंकिंग ये रिस्पॉन्स हमारा आ रहा है, विदाउट थिंकिंग रिस्पॉन्स है, ठीक है, towards stimulus, towards, towards stimulus, clear है। So this is something that is, uh, related to your, you can say reflex action, ठीक है ना। अच्छा, तो ये ज्यादा एफिशिएंट होता है किसके केस में, क्विक रिस्पॉन्स के केस में। क्यों? क्योंकि हमारे पास हमारा जो रिफ्लेक्स एक्शन है, रिफ्लेक्स एक्शन के टाइम पे हमारे पास हमें क्या करना पड़ता है, इमीडिएट रिस्पॉन्स देना पड़ता है, बिकॉज रिफ्लेक्स एक्शन वहीं पे होता है जहाँ पे क-, कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जो हमें डैमेज कर सकती है, राइट। तो रिफ्लेक्स एक्शन जो है, हमें रिफ्लेक्स एक्शंस जो होते हैं वो हम वहाँ पे शो करते हैं। Reflex actions basically they are seen in, they are seen कहाँ पे देखे जाते हैं ये, दे आर सीन जहाँ पे हमारे कुछ ना कुछ क्या होगा, बॉडी को हार्म पहुँच सकता है, ठीक है ना, बॉडी वुड गेट हार्म्ड, ठीक है, बॉडी वुड गेट हार्म, जहाँ पे बॉडी को कोई हार्म मिलने वाला है, ठीक है, एंड बॉडी को क्या करना है, उस हार्म से बचने के लिए इमीडिएट रिस्पॉन्स देना है, वहीं पे आपको क्या दिखेगा, रिफ्लेक्स एक्शन दिखेगा, और वहीं पे बॉडी में रिफ्लेक्स आर्क होने वाला है, ठीक है ना। अच्छा, सो इमीडिएट रिस्पॉन्स देना है to get rid of that harm without even thinking, that's where we require this reflex arc, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्स आर्क जो है बेटा, ये शुरू कहाँ से होता है, ये रिफ्लेक्स आर्क जो है बॉडी के अंदर रिफ्लेक्स एक्शन के टाइम पे कहाँ से शुरू हो रहा है, देखो ध्यान दो, सबसे पहले आपके पास, आपके पास स्टिमुलस होगा, ठीक है, सबसे पहले आपके पास स्टिमुलस होगा, ये स्टिमुलस क्या करेगा, इनको रिसेप्टार्स जो है हमारे वो डिटेक्ट करेंगे, और रिसेप्टार्स क्या करेंगे, सेंसरी न्यूरॉन्स के थ्रू इस इंफॉर्मेशन को नर्व इंपल्स की फॉर्म में कहाँ पहुँचा देंगे, सेंसरी स्टिमुलस रिसेप्टार्स। स्टिमुलस जो है हमारे वो क्या करेंगे, रिसेप्टार्स को You know receptor sense करेगा स्टिमुलस को, सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू ये इंफॉर्मेशन नर्व इंपल्स की फॉर्म में स्पाइनल कॉर्ड तक जाएगी। कहां तक जाएगी ये? स्पाइनल कॉर्ड तक जाएगी। स्पाइनल कॉर्ड से ये जो इंफॉर्मेशन है हमारी वो कहां पे जाएगी भाई? सेंसरी न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन स्पाइनल कॉर्ड के पास आएगी, जहां से मोटर न्यूरॉन इस इंफॉर्मेशन को, मोटर न्यूरॉन इस इंफॉर्मेशन को कहां तक लेके आएंगे? मोटर न्यूरॉन इस इंफॉर्मेशन को हमारे मसल्स तक लेके आएंगे या हमारे ग्लैंड्स तक लेके आएंगे, ठीक है ना, या हमारे ग्लैंड्स तक लेके आएंगे। और फाइनली क्या होगा? फाइनली ये हमारे पास हमारा जो भी है वो हमें एक्शन देखने को मिलेगा। एंड this action जो कि क्विकली दिया गया है that is actually called as an reflex action. और ये जो आर्क बन रहा है यहाँ पे, इफ यू सी here, ये जो आर्क यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, this arc is actually called as the reflex arc, ठीक है, which is only and only seen in case of reflex actions, और वहीं पे ये एफिशिएंट भी होता है। क्लियर है? चलिए, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे कोई थिंकिंग इन्वॉल्व नहीं है, यहाँ पे ब्रेन नहीं इन्वॉल्व है, ठीक है। सो यहाँ पे क्या है, नो थिंकिंग इन्वॉल्व, मैंने पहले भी लिखा था, तो यहाँ पे नो थिंकिंग इज इन्वॉल्व, ठीक है, नो थिंकिंग है यहाँ पे, इसीलिए ये इतना ज्यादा एफिशिएंट है। यहाँ पे अगर सोचना पड़ेगा तो it will take some time, तो it would not be a reflex arc, okay, तो वो रिफ्लेक्स नहीं हो जाएगा, इट वो भी एक आपका क्या सोचा समझा डिसीजन हो जाएगा, ठीक है। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन हमसे कह रहा है डिफाइन रिफ्लेक्स आर्क। अभी हमने डिफाइन किया रिफ्लेक्स आर्क को, ठीक है, एक बार दोबारा देख लेते हैं हम। और ये इवेंट्स आपसे पूछ पूछे गए, देखो पूछने का तरीका है, वहां पे कुछ अलग तरीके से पूछा गया आपसे, यहाँ पे भी सेम पूछा है, लेकिन सिचुएशन यहाँ पे आपको बिल्कुल सिंपल में पूछा है। तो ये cbse में आया हुआ क्वेश्चन है, डिफाइन रिफ्लेक्स आर्क। तो रिफ्लेक्स आर्क क्या होता है भाई, अभी हमने देखा reflex arc is the reflex arc is the pathway, it is the pathway followed, it is the pathway followed during, it is the pathway, pa, reflex arc is the pathway followed during reflex action, reflex action, ठीक है। तो ये एक पाथवे है जो बॉडी में फॉलो होता है रिफ्लेक्स एक्शन के टाइम पे, ठीक है ना। अच्छा, ये आपका ए हो गया। बी की अगर मैं बात करती हूँ तो इवेंट्स बताने जब आपकी ब्राइट लाइट आपकी आंख में फोकस की जाएगी, तो ब्राइट लाइट यहाँ पे क्या हो गया, स्टिमुलस हो गया, ठीक है। तो ये जो ब्राइट लाइट है, जैसे ही इसको आंख में फोकस कर, करेंगे, ये हमारा क्या है यहाँ पे, स्टिमुलस है, ठीक है। तो ये हमारा स्टिमुलस कौन, यहाँ पे जो आई में रिसेप्टार्स होते हैं, ठीक है, रिसेप्टार्स ऑफ आई क्या करेंगे, इसको सेंस करेंगे। और आप जानते ही हैं आई के रिसेप्टार्स को हम क्या बोलते हैं भाई, आई के रिसेप्टार्स को हम फोटो रिसेप्टार्स बोलते हैं, we call them as photo receptors, ठीक है। तो हमारे पास जैसे ही ब्राइट लाइट फोकस होगी, कहाँ पे, फोटो ब्राइट लाइट फोकस होगी हमारे आई, जैसे ही आई पे वैसे ही आई के रिसेप्टर उसको सेंस करेंगे और इस इंफॉर्मेशन को सेंसरी न्यूरॉन्स के थ्रू, किसके थ्रू? सेंसरी न्यूरॉन्स के थ्रू कहाँ पे पहुँचा देंगे? स्पाइनल कॉर्ड के पास पहुँचा देंगे। कहाँ पहुँचा देंगे भाई? स्पाइनल कॉर्ड के पास पहुँचा देंगे। और ये स्पाइनल कॉर्ड से इंफॉर्मेशन कहाँ जाएगी? मोटर न्यूरॉन्स के थ्रू। किसके थ्रू? मोटर न्यूरॉन्स के थ्रू ये इंफॉर्मेशन हमारी कहाँ चली जाएगी? ये हमारे आई के मसल्स के पास चली जाएगी, ठीक है, आई के मसल्स के पास चली जाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, आईज क्लोज हो जाएँगी हमारी, ठीक है, आईज क्लोज हो जाएँगी, यानी कि हमने क्या किया, एक्शन यहाँ पे ले लिया, ठीक है। So this is the pathway that is actually seen when you know sequence of events हमें देखने को मिल रहे हैं जब ब्राइट लाइट को फोकस किया जा रहा है हमारी आँख में। क्लियर है? So this is about your A and B part that we have. Coming to the thirty sixth question, अब थर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है? थर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन आपसे कह रहा है draw a neat diagram of a neuron and label dendrite and axon, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम एक यहाँ पे डायग्राम बना देते हैं, ठीक है। Let's just draw the diagram of, तो इस टाइप से आपका डायग्राम, ठीक है, थोड़ा सा अच्छा बना लेते हैं आज भाई, ठीक है, बहुत टाइम से हम ऐसा बना रहे हैं, ठीक है, okay. So let us just draw it in a way, ठीक है। इस टाइप से क्या हो गया आपके पास, इस टाइप से आपके पास ये लॉन्ग टेल हो गई तुम्हारी, ठीक है। So this is the actually what, this is actually your, ठीक है, इस टाइप से क्या हो गया हमारे पास, इस टाइप से हमारे पास हमारा, ठीक है, so this is about your, ठीक है, तो इस टाइप से हमारा क्या हो गया, न्यूरॉन हो गया यहाँ पे, ठीक है। ये कुछ ज्यादा अजीब लग रहा है यहाँ पे, इसको ठीक कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, अब ठीक है, okay. So this is about your neuron. इसके फर्दर भी क्या होती हैं, इस तरीके से ब्रांचेस रहती हैं, ठीक है, इसकी यहाँ पे इस तरीके से क्या रहेंगी आगे फर्दर ब्रांचेस रहेंगी, ठीक है, इस तरीके से मैंने इसको निकाल दिया, फर्दर आपकी ब्रांचेस हैं ये, ठीक है। So this is how you can draw it, okay. अच्छा, अब हमें क्या एक्सप्लेन करना है, ये हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका न्यूरॉन, ठीक है, और ये न्यूरॉन क्या है, ये बॉडी का लार्जेस्ट सेल है, इसको हम नर्व सेल भी बोलते हैं, we also call it as nerve cell. आपको लेबल करना है डेंड्राइट और एक्सॉन को, ठीक है। तो डेंड्राइट आपके क्या हो गए, these are your dendrites, ठीक है, ये हो गए आपके डेंड्राइट और ये हो गया आपका एक्सॉन, ठीक है। इसके अलावा आप जानते ही हैं बाकी पार्ट्स के बारे में भी, जैसे कि ये पार्ट क्या कहलाता है, ये वाला जो पार्ट है हमारा, this is actually called as axon ending. क्या बोलते हैं इसको हम लोग, एक्सॉन एंडिंग बोलते हैं। ये आपको लेबल नहीं करना है क्योंकि क्वेश्चन में आपको दो ही लेबल करने के लिए बोला गया है। इसके अलावा this is your cell body, ये क्या हो गई आपकी सेल बॉडी या साइटन इसको हम बोलते हैं, ठीक है। And this is the nucleus that we have, okay, this is the nucleus that we have. Clear है? सो ये हो गया हमारा ए पार्ट। बी पार्ट कह रहा है which part of the brain, human brain is the main thinking part of the brain, ठीक है। तो पहला जो सवाल है वो हमसे कह रहा है कि हमारा जो ब्रेन होता है, ठीक है, आप जानते हैं हमारा जो ब्रेन है बेटा वो तीन रीजन्स में डिवाइडेड होता है, ठीक है। सबसे पहला जो रीजन है वो है हमारा फोर ब्रेन। क्या है वो?
फोर ब्रेन, ठीक है। सेकेंड जो रीजन है हमारे पास वो क्या है? मिड ब्रेन, ठीक है। एंड जो थर्ड रीजन है हमारे पास वो क्या है? हाइंड ब्रेन। क्या हो गया हमारे पास? हाइंड ब्रेन। क्लियर? तो हमारे पास mid brain, fore brain and we have the hind brain. ये तीन क्या हो गए हमारे पास? मेजर रीजन्स हो गए, ठीक है। अगर मैं फोर ब्रेन की बात करती हूँ तो फोर ब्रेन हमारा थिंकिंग सेंटर होता है। क्या होता है फोर ब्रेन हमारा? थिंकिंग पार्ट होता है हमारा, ठीक है। अच्छा, ये हमारा मेजर थिंकिंग पार्ट होता है, क्लियर है। अगर मैं मिड, हाइंड ब्रेन की बात करूं तो हाइंड ब्रेन के अंदर हमारे पास सेरिबैलम आता है, ठीक है। बुक में स्पेसिफिकली बताया गया है सेरिबैलम, जो कि पोस्चर एंड बैलेंस को मेंटेन करता है। किसको मेंटेन करता है? जो पोस्चर एंड बैलेंस को मेंटेन करता है। इसके अलावा हमारे पास मेडुला, मेडुला जो है आपका वो क्या करेगा? वो बेसिकली आपकी वॉमिटिंग, आपकी स्नीजिंग, ठीक है, वॉमिटिंग, स्नीजिंग, ठीक है, और हमारे पास कफिंग, इन सभी चीजों को, सलाइवेशन, ठीक है ना, इन सभी चीजों को क्या करता है? रेगुलेट करता है। कौन? हमारा मेडुला। अब यहाँ पे इन्होंने पूछा हुआ है आपसे कि आपका मेन थिंकिंग पार्ट कौन सा है भाई, तो थिंकिंग पार्ट में हमारा आ जाता है फोर ब्रेन। तो बी का जो फर्स्ट है आपका, उसका आंसर क्या हो जाएगा? Fore brain is the main thinking part, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग, responsible for maintaining the posture and the balance of the body, तो उसका आंसर भी यहाँ दिया हुआ है, आंसर इज सेरिबैलम। क्या आंसर हो गया आपके पास? सेरिबैलम। अच्छा, एक चीज और है, फोर ब्रेन के अंदर भी अगर आपको if you have to clearly mention which part is actually thinking part, then that is the cerebrum, ठीक है ना। तो जो थिंकिंग पार्ट एक्चुअली में है वो है हमारा सेरिब्रम। तो you can either write fore brain और if you don't want, like if you are थोड़ा सा और है तो आप ब्रैकेट में यहाँ पे लिख भी सकते हो सेरिब्रम, ठीक है, सेरिब्रम भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। क्लियर है? So this is about your question number 36 that we have. चले आगे, चलिए मूव करते हैं आगे हमारे पास थर्टी सेवन क्वेश्चन के पास। Mention three major regions of brain and write one function of each. आपको क्या करना है यहाँ पे, तीन मेजर रीजन्स के बारे में बताना है जो मैं अभी बता चुकी हूँ ऑलरेडी। तो हमारा जो ब्रेन है, ठीक है, हमारा जो ब्रेन है उसके तीन मेन रीजन है। We know those three regions, one two and we have three. अगर आप इसको ऐसे भी लिख के आते हो ना पेपर में, ऐसे तो भी इजी रहेगा, ठीक है। फर्स्ट आपका क्या हो गया यहाँ पे, फोर ब्रेन, ठीक है, first is the fore brain. इसका अगर आप ऐसे करोगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लिखना फंक्शन, ठीक है, और नीचे आप डाल सकते हो इसका फंक्शन, ठीक है। यहाँ पे सेकंड आप लिख सकते हो क्या, सेकंड आप लिख सकते हो आपका मिड ब्रेन, ठीक है, सेकंड आप लिख सकते हो आपका मिड ब्रेन, ठीक है जी। और थर्ड आप यहाँ पे लिख सकते हो अपना हाइंड ब्रेन। क्या लिख सकते हो, हाइंड ब्रेन। क्लियर है? चलो अब आप हम एज पर एनसीईआरटी जाएंगे। अब देखना एनसीईआरटी के बियॉन्ड हम यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखने वाले हैं। क्लियर है? चलो तो यहाँ पे इसका फंक्शन हम लिखेंगे, ठीक है। चलो okay, so coming to the function of your forebrain, तो it is the, it involves, या you, you can say वो क्या फंक्शन होगा इसका, uh, its function is to provide memory, थिंकिंग, ठीक है। इसकी फंक्शन क्या है? इसकी फंक्शन है इट रेगुलेट्स मेमोरी, थिंकिंग या control memory, thinking, intelligence, emotions, ठीक है। ये सारे क्या हो गए, इसके फंक्शंस हो गए, इमोशंस, ठीक है, ये सारे हमारे फंक्शंस हो गए। इसका फंक्शन क्या हो गया? इट कनेक्ट्स, आपकी बुक के अकॉर्डिंग फंक्शन यही है, it connects forebrain, it connects forebrain to the mid brain, ठीक है, forebrain to the mid brain, clear है। इसके अलावा बेटा मिड ब्रेन जो होता है वो कहीं ना कहीं हमारे, अ, रेस्पिरेशन का सेंटर है एक तरीके से। रेस्पिरेशन में भी कहीं ना कहीं रेस्पिरेशन को control करने का काम कहीं ना कहीं मिड ब्रेन भी करता है। क्लियर। हाइंड ब्रेन पे आ जाते हैं तो इसका काम क्या होता है? इसका काम हो जाएगा इनवॉलेंट्री एक्शंस को control करना, ठीक है, to regulate the involuntary actions, जैसे कि सलाइवेशन, वॉमिटिंग, ये सारी चीजें, ठीक है, और साथ में पोस्चर एंड बैलेंस को मेंटेन करना, ठीक है, पोस्चर एंड बैलेंस को मेंटेन करना। क्लियर है? So this is about your different parts and the functions associated. Clear है? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty eight question. Thirty eight question आपसे कह रहा है कि भाई why is chemical communication better than electrical impulses as a means of communication between cells in multicellular organism? देखो, ऑल्दो हमारा जो इलेक्ट्रिकल है, ठीक है, हमारा जो इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग है बॉडी के अंदर, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है, ऑल्दो ये काफी फास्ट, काफी फास्ट यानी कि काफी क्विक रिस्पॉन्स ये प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, काफी क्विक, काफी फास्ट रिस्पॉन्स ये प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम लोग क्या कह रहे हैं, हम लोग कह रहे हैं कि केमिकल कम्युनिकेशन ज्यादा अच्छा है। क्या बोल रहे हैं हम कि केमिकल कम्युनिकेशन जो है हमारा वो ज्यादा बेटर है, केमिकल कम्युनिकेशन जो है वो बेटर है। ऐसा क्यों है भाई? ऐसा इसीलिए है, सबसे पहला तो क्या है, सबसे पहली चीज तो ये है कि हमारा जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स है, ठीक है, हमारे पास हमारा जो इलेक्ट्रिकल, अ, और we can say electrical impulse, अ, जो होते हैं, ठीक है, उनको कैरी कौन करता है, न्यू, न्यूरॉन्स, है ना। तो न्यूरॉन्स जो हैं, neurons are not connected, neurons are not connected with every cell, ठीक है, neurons are not connected with every cell of the body, ठीक है ना। बॉडी के हर एक सेल के पास न्यूरॉन्स का सप्लाई नहीं होता या न्यूरॉन्स उनके पास नहीं होते, इसीलिए हर एक बॉडी के सेल तक सिग्नल इंपल्स की फॉर्म में नहीं पहुँचता, ठीक है ना, इसलिए इंपल्स की फॉर्म में, ठीक है ना, नर्व इंपल्स की फॉर्म में सिग्नल जो है, ठीक है, signal, uh, nerve impulse signal do not arrive, ठीक है, does not arrive, does not arrive at every, does not arrive to, does not arrive at every cell, हर एक सेल तक नहीं पहुँचता। क्लियर है? So this is the biggest, you can say, um, you know, uh, reason जिसकी वजह से क्या है हमारा केमिकल कम्युनिकेशन जो है वो बेटर है। अगर मैं केमिकल कम्युनिकेशन की बात करूँ तो केमिकल कम्युनिकेशन के अंदर क्या हो रहा है, केमिकल कम्युनिकेशन के अंदर हम लोग केमिकल्स का यूज कर रहे हैं, ठीक है, केमिकल्स का यूज कर रहे हैं बेटा, जिन केमिकल्स को हम हॉर्मोन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको हम? हॉर्मोन्स बोलते हैं। और ये जो हॉर्मोन्स होते हैं हमारे, ये हॉर्मोन्स, ठीक है, ये जो हमारे हॉर्मोन्स हैं, ये हॉर्मोन्स क्या करते हैं, they are released into the, they are released into the blood stream, ठीक है, they are released into the blood stream, ठीक है, और इस ब्लड स्ट्रीम से ये they can reach, they can reach every cell of the body, every cell of the body, body के हर एक सेल तक ये पहुँच सकते हैं बिकॉज ये केमिकल्स ब्लड में रिलीज हो रहे हैं और ब्लड हर एक जगह तक जाता है, हर एक जगह तक सप्लाई करता है, हर एक सेल तक सप्लाई करता है वो, ठीक है। So that's the reason chemical communication जो है हमारा वो बेटर है, ठीक है। इसके अलावा क्या हो गया भाई, इसके अलावा एक तो हम क्या कर रहे हैं, एक तो हम हमारा इंपल्स का एक तो रीजन ये हो गया कि काफी यू नो क्विक रिस्पॉन्स है, बट फिर, फिर भी ये, अ, हर एक तक नहीं पहुँच सकता, ठीक है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इसलिए हमने केमिकल कम्युनिकेशन का सहारा, अ, लेना शुरू किया है, ठीक है। So this is the basic difference, ठीक है। इसके अलावा एक और यहाँ पे रीजन है, ठीक है, I am not going to tell that reason here. What you need to do, you need to, uh, go and you need to search that reason again, ठीक है। एक बार जाओ, एक बार देखो उस रीजन को कि क्या वो रीजन है, ठीक है, and then comment below what is the reason, ठीक है। That is actually, uh, unlike apart from this एक और रीजन है हमारे पास, ठीक है, क्या है वो रीजन, ठीक है, तो उसके बारे में आप देखो, सर्च करो एक बार and just try to fill this gap. This is your homework वाला पोर्शन, क्लियर है। चलिए अब आ जाते हैं थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है हमसे, a cheetah on seeing a prey move towards at a very high speed, what causes the movement of his muscle, ठीक है, क्या कह रहा है हमसे, ये कह रहा है हमसे भाई कि हमारे पास हमारा जो चीता को जैसे ही प्रे दिखाई, शिकार दिखाई देता है, वैसे ही वो उसकी तरफ बहुत तेजी से भागता है, right. What causes the movement of his muscles, how does the chemistry of cellular components muscles. अच्छा, उसके अंदर ये जो चेंज, अ, जो मूवमेंट हुआ मसल का वो कैसे हुआ, ठीक है।
सेम चीज है हमारे पास, जैसे ही उसने स्टिमुलस को सेंस, जैसे ही स्टिमुलस उसको मिला, उसके जो रिसेप्टार्स हैं, ठीक है ना, अब ये चीज उसने देखी है, है ना, तो यानी कि उसने क्या किया, इसको आईज के थ्रू, उसकी फोटो रिसेप्टार्स ने इस चीज को सेंस किया है, राइट। फोटो रिसेप्टार्स ने क्या किया है, फोटो रिसेप्टार्स ने सेंस किया है इस चीज को, स्टिमुलस को, और ये इंफॉर्मेशन कहाँ तक गई है हमारे सेंसरी न्यूरॉन्स के थ्रू, सेंसरी न्यूरॉन्स के थ्रू बेटा जी ये इंफॉर्मेशन पहुँची है हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक। और सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है हमारा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम ने ये इंफॉर्मेशन मोटर न्यूरॉन्स के थ्रू, मोटर न्यूरॉन्स के थ्रू कहाँ तक पहुंचाई है, मसल्स तक पहुंचाई है, मसल्स तक पहुंचाई है। किसके मसल्स तक पहुंचाई है, लिम्स के मसल्स तक पहुंचाई है, ठीक है ना, मसल्स ऑफ लिम्स तक पहुंचाई है, जिसके रिस्पॉन्स में उसने क्या किया, उसने हाई स्पीड से मूव करना शुरू किया, ठीक है, हाई स्पीड से मूव करना शुरू किया टुवर्ड्स the play. अब एक्चुअली में यहाँ पे क्यों मूव है, ठीक है, यहाँ तक तो मोटर न्यूरॉन सिग्नल लेके आ गया, अब मसल में एक्चुअल में कॉन्ट्रैक्शन कैसे हो रही है ये भी ये समझना चाहता है, ये भी ये जानना चाहता है। तो ध्यान दो, जैसे ही, ठीक है, कलर चेंज कर लेते हैं हम लोग, let's just pick this green yellow colour, ठीक है। तो जैसे ही हमारे पास हमारा ये जो इंपल्स है, ठीक है, जैसे ही इंपल्स कहाँ पहुंचेगा, जैसे ही इंपल्स पहुंचेगा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन तक, ठीक है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के अक्रॉस सिग्नल पहुँचता है, ठीक है, इंपल्स जो है हमारा वो कहाँ पहुंचेगा, वो न्यूरॉन से, ठीक है, मोटर न्यूरॉन से कहाँ पास हो रहा है, मसल के पास पास हो रहा है, ठीक है। अच्छा, ये जो बीच का जंक्शन है, इस जंक्शन को क्या बोलते हैं हम, सो that जहाँ पे लिख लेते हैं हम जंक्शन बिटवीन दिस, क्या बोलते हैं इस जंक्शन को भाई, इस जंक्शन को हम कहते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। क्या बोलते हैं इसको, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, it is called as neuromuscular junction. अब जैसे ही ये signal motor neuron, last motor neuron के पास पहुँचा, वैसे ही हमारे पास हमारा जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है वहाँ पे केमिकल्स रिलीज होते हैं, ठीक है, यहाँ पे क्या होंगे, केमिकल्स रिलीज होंगे, ठीक है, और ये जो केमिकल्स यहाँ पे रिलीज होते हैं इनको सेंस करता है कौन, this is sensed by, sensed by कौन सेंस करेगा इसको भाई, सेंस करेगी हमारी plasma membrane, plasma membrane of muscle fibre, plasma membrane of muscle fibre, ठीक है। अब जैसे ही हमको उसको सेंस करेगी वैसे ही क्या होगा, वैसे ही भाई हमारे पास हमारे जो मसल फाइबर्स हैं, ठीक है, मसल फाइबर्स हैं, उसके अंदर एक प्रोटीन प्रेजेंट होगा। क्या प्रेजेंट होगा उसके अंदर, एक प्रोटीन प्रेजेंट होगा। इस प्रोटीन का नाम आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हो, and the name of this protein is contractile protein, ठीक है। वैसे ही ये कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन जो है हमारा, ये क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही ये शॉर्ट होगा या अपनी शेप को चेंज करेगा, शेप चेंज होगी इसके अंदर, वैसे ही क्या होगा, वैसे ही हमारे पास हमारा जो वैसे ही हमारे पास हमारा जो मसल फाइबर है, क्या है हमारे पास वैसे ही वैसे ही हमारे पास हमारा जो मसल है, ठीक है, वो क्या करेगा? कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है ना, क्या करेगा वो? कॉन्ट्रैक्ट करेगा और अल्टीमेटली एक्शन जो है, यानी कि जो भागा है वो हाई स्पीड में, ठीक है, वो आपको शो होगा, दिखाई देगा, ठीक है। So this is how actually this signalling actually works, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रॉपर हुआ। मसल में क्या चेंज आया? तो मसल के में कॉन्ट्रैक्शन हुई। कैसे हुई मसल के अंदर कॉन्ट्रैक्शन? तो जैसे ही सिग्नल पहुंचा वैसे ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने सेंस किया, मसल का जो सेल है जिसको मसल फाइबर कहते हैं, उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने ये सेंस कर लिया और सेंस करने के बाद क्या हुआ है, हमारा जो मसल फाइबर के अंदर प्रोटीन बैठा हुआ है, कॉन्ड्रल प्रोटीन, वो शॉर्टन हुआ एंड जिसकी वजह से हमारा मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है। अल्टीमेटली हमें क्या देखने को मिलता है? मूवमेंट देखने को मिलता है। क्लियर है? चलिए अब आ जाते हैं हमारे फोर्टियथ क्वेश्चन पे। तो बेटा फोर्टियथ क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? फोर्टियथ क्वेश्चन आपसे कह रहा है name the hormone secreted by the following, name the hormone by and specify function. Okay, सबसे पहले आपसे पूछा गया है थायराइड के बारे में, ठीक है। तो थायराइड ग्लैंड जो है हमारा वो क्या रिलीज करता है? Thyroid gland releases, thyroid gland क्या रिलीज करता है? थायरोक्सिन रिलीज करता है। क्या रिलीज करता है ये? थायरोक्सिन रिलीज करता है। और ये जो थायरोक्सिन है हमारा, इसका फंक्शन क्या है? इसका फंक्शन है to regulate, to regulate protein, to regulate protein, carbohydrate, protein, carbohydrate and fats metabolism, ठीक है, एंड फैट्स मेटाबॉलिज्म इसका फंक्शन है। क्लियर है? चलिए सेकंड क्या पूछा है इन्होंने हमसे? सेकंड पूछा है पिट्यूटरी, ठीक है जी। तो बेटा जो पिट्यूटरी है हमारा, ठीक है, क्या है हमारे पास? जो हमारे पास पिट्यूटरी है, पिट्यूटरी ग्लैंड का काम है टू रिलीज, क्या रिलीज करता है पिट्यूटरी ग्लैंड? पिट्यूटरी ग्लैंड का काम है टू रिलीज ग्रोथ हार्मोन। क्या रिलीज करता है ये? ग्रोथ हार्मोन रिलीज करता है। और ये जो ग्रोथ हार्मोन हमारा रिलीज हुआ है, इस ग्रोथ हार्मोन का काम है to regulate control, to regulate growth, to regulate, ठीक है जी, to regulate growth and development, to regulate growth and development, ठीक है, to regulate growth and development in livings, ठीक है, इन ह्यूमन लिख सकते हैं, ठीक है, ह्यूमन के अंदर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को रेगुलेट करना। सी क्या है हमारे पास? पैनक्रियाज। पैनक्रियाज का क्या काम होता है भाई? पैनक्रियाज का काम है हमारे पास, पैनक्रियाज क्या रिलीज करती है? पैनक्रियाज रिलीज करता है इंसुलिन, और इंसुलिन क्या करता है? इंसुलिन ब्लड शुगर लेवल को या ब्लड ग्लूकोज लेवल को लोअर करता है, ठीक है, ब्लड ग्लूकोज लेवल को लोअर करता है कौन? हमारा पैनक्रियास, ठीक है। So these are the three glands and their functions associated. Clear है? चलिए अब आ जाते हैं हम हमारे पास, how does chemical coordination take place in animals. Animals के अंदर केमिकल कोऑर्डिनेशन कैसे होता है, ठीक है। तो देखो एनिमल्स के अंदर जो केमिकल कोऑर्डिनेशन है बेटा जी, ये केमिकल कोऑर्डिनेशन होता है with the help of hormones, ठीक है। केमिकल कोऑर्डिनेशन किसकी हेल्प से हो रहा है यहाँ पे? हार्मोन्स की हेल्प से हो रहा है। और ये जो हार्मोन्स हैं, these are actually the chemicals, these are the chemicals which are released in trace amount, these are the chemicals released in trace amount, chemicals, these are the chemicals which are released in trace amount by trace amount by endocrine glands, ठीक है, बाय एंडोक्राइन ग्लैंड। कौन रिलीज कर रहा है इनको? एंडोक्राइन ग्लैंड रिलीज कर रहा है, ठीक है। सो केमिकल कोऑर्डिनेशन हार्मोन्स के थ्रू हो रहा है, जो कि केमिकल्स हैं जो कि ट्रेस अमाउंट में प्रोड्यूस होते हैं बाय द एंडोक्राइन ग्लैंड्स, ठीक है। सो हमारे पास क्या है? हमारे पास बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं। क्या है हमारे पास? बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, और ये एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या करते हैं? They form a system, they form a system which is called as endocrine system. क्या बोलते हैं जिसको हम? एंडोक्राइन सिस्टम हम लोग बोलते हैं, ठीक है। और ये एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर बहुत सारे हमारे पास ग्लैंड्स आते हैं, जैसे कि पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, जैसे कि पिट्यूटरी ग्लैंड आ गया हमारे पास, थायराइड ग्लैंड आ गया हमारे पास, सो ऑन, ठीक है। अब होता क्या है, what actually happens, हमारे पास सबसे पहले the major gland is the hypothalamus, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस जो है, क्योंकि ये फाइव मार्कर है, ठीक है, तो हाइपोथैलेमस क्या करता है, पिट्यूटरी को रेगुलेट करता है, ठीक है ना, पिट्यूटरी को control करता है। सो क्या करता है ये, it controls the pituitary gland, ठीक है। ये क्या करेगा, पिट्यूटरी ग्लैंड को control करेगा। And pituitary gland is going to control remaining, it is going to control remaining glands in the body, ठीक है, remaining glands in the body, remaining glands in the body. Body के अंदर जो भी रिमेनिंग ग्लैंड्स हैं उनको कौन control कर रहा है, हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड control कर रहा है, ठीक है। तो होता क्या है, हार्मोन्स जो होते हैं, ठीक है, हार्मोन्स जो होते हैं they are released by glands in the blood stream, they are released by glands, ठीक है, इन दी ब्लड स्ट्रीम। कहां पे रिलीज हो जाएंगे, ब्लड स्ट्रीम के अंदर रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। And with the help of blood stream they can reach, they can reach their target site, they can reach their target site, ठीक है, और क्या हो सकता है, एंड कैन फंक्शन, ठीक है, और क्या कर सकते हैं भाई, फंक्शन कर सकते हैं, अपना जो भी इनको इफेक्ट दिखाना है वो ये शो कर सकते हैं, ठीक है। So this is about your कौन सा वाला क्वेश्चन, 41 का ए पार्ट हमारा हो गया। फिर कह रहा है ये इट इज बी पार्ट कहता है it is advise to use iodise salts, give reason, ठीक है। ऐसा बोला जाता है कि भाई क्या यूज करना है हमें, आयोडाइज सॉल्ट यूज करना है। क्यों? देखो ये जो आयोडाइज्ड सॉल्ट हम यूज कर रहे हैं, इस आयोडाइज्ड सॉल्ट के अंदर आपको क्या मिलेगा, आयोडीन मिलेगा। क्या मिलेगा आपको, iodine. And this iodine, this is essential for, ये किसके लिए एसेंशियल है, this iodine is essential for the secretion of, किसके लिए एसेंशियल है ये, this is, uh, this iodine essential for the secretion of thyroxine, ठीक है। किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है ये, थायरोक्सिन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्लियर है? अच्छा, ये थायरोक्सिन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कहां से रिलीज होता है thyroxine? From the thyroid gland से रिलीज होता है। एंड ये थायरोक्सिन करता क्या है, ये थायरोक्सिन एक्चुअल में हमारे बेजल मेटाबॉलिक रेट को मेंटेन करता है, बेजल मेटाबॉलिक रेट को मेंटेन करता है, ठीक है। बेजल मेटाबॉलिक रेट को ये क्या करेगा, मेंटेन करेगा, सबसे पहली चीज। दूसरी चीज क्या होती है, it regulates the carbohydrate, protein and fats metabolism, ठीक है। ये क्या करता है, it regulates the, it regulates the fats, ठीक है, proteins and carbohydrate and carbohydrate metabolism, ठीक है, एंड कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को ये क्या करता है, control करता है, रेगुलेट करता है। इसलिए कहा जाता है कि आयोडाइज सॉल्ट लो, ठीक है। और अगर क्या होगा, अगर आयोडाइज सॉल्ट नहीं लिया जाएगा तो there will be no thyroxine, ठीक है, जिससे क्या होगा, थायरोक्सिन प्रोड्यूस नहीं होगा, जिसकी वजह से एक डिजीज हो जाती है जिसका नाम है गोइटर, ठीक है। क्या नाम है जिसका, goiter. Clear? So this is about your question number 41 that we have. Now the 42nd question जो हमारे पास है, ठीक है, आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, नो वी हैव 43 also, okay, ठीक है। तो हमारे पास अभी क्वेश्चंस यहाँ पे हैं, ओके। चलो, तो हमारे पास हमारा जो 42nd क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, काफी आसान क्वेश्चन है ये। An old man is advised by his doctor to take less sugar in his diet. Name the disease from which the man is suffering. ठीक है, आपको बताना है कि कौन सी बीमारी से ये जो इंसान है उस, उसको प्रॉब्लम है। तो भाई देखो आ जाते हैं हम यहाँ पे डायरेक्टली ए पे, ठीक है, ए है क्या है, वन है, ए ही है, ठीक है। अच्छा, तो ये पूछ रहा है हमसे कि एक ओल्ड मैन को डॉक्टर ने बोला है कि शुगर कम खाओ, तो कौन सी डिजीज हो सकती है भाई उसको, उसको हो सकता है डायबिटीज। क्या हो सकती है उसको, डायबिटीज। मेंशन द हार्मोन, किस हार्मोन की वजह से उसको ये इंबैलेंस हो रहा है, उसको ये इंबैलेंस हो रहा है, आपको पता ही है, नाम क्या है हार्मोन का, इंसुलिन। क्या नाम है हार्मोन का, इंसुलिन। कौन सीक्रेट कर रहा है insulin? Insulin is secreted by which endocrine gland? It is the pancreas, ठीक है, it is the pancreas that is secreting this gland, ठीक है, this particular hormone that is called as insulin, जो कि डायबिटीज कॉज करता है। डायबिटीज किसके ना होने की वजह से डायबिटीज एक्चुअली में होती है, ठीक है। Name the endocrine gland that secretes growth hormone. कौन रिलीज करता है ग्रोथ हार्मोन भाई? Pituitary gland. कौन रिलीज करेगा? पिट्यूटरी ग्लैंड रिलीज करेगा हमारा ग्रोथ हार्मोन। क्या होगा अगर what will impact the person on if the deficiency, अगर क्या हो जाएगी डेफिशिएंसी, अगर डेफिशिएंसी हो जाएगी ग्रोथ हार्मोन की तो बॉडी में नॉर्मल ग्रोथ डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से क्या कंडीशन देखने को मिलेगी हमें? डॉर्फिज्म, इंसान बोना हो जाएगा, ठीक है, डॉर्फिज्म। और अगर ज्यादा सीक्रेट हो गया तो, एक्सेस में सीक्रेट हो गया तो क्या हो जाएगा? जिंजाइटिज्म की कंडीशन, ठीक है, जिजाइंटिज्म की कंडीशन जो है वो हमें क्या करेगी, देखने को मिलेगी। इंसान बहुत ही ज्यादा बड़ा हो जाएगा, ठीक है, साइज बहुत, हाइट बड़ी है वैसे, चौड़ा लंबा काफी ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। So these are the two you know effects of your pituitary, of the hormone secreted by the pituitary gland, growth hormone. अगर ज्यादा है तो जिजाइंटिज्म हो जाएगा और अगर कम है तो डॉर्फिज्म हो जाएगा। क्लियर? फोर्टी थर्ड क्वेश्चन कह रहा है name the hormone required for the following, also mention the name of the endocrine gland from which the hormone is secreted. ठीक है, आपको क्या करना है यहाँ पे, आपको यहाँ पे बताना है कि भाई हार्मोन का नाम बताना है और कौन सा ग्लैंड उसको सिक्रेट करता है। तो पहले पूछा गया है ए, जिसमें ये कह रहे हैं लोअरिंग द शुगर लेवल, ठीक है जी, तो शुगर लेवल को कम करने का काम कौन करता है? इंसुलिन करता है, ठीक है। इंसुलिन सिक्रीट कहां से होता है? Insulin is secreted by pancreas. कौन सिक्रेट करता है इंसुलिन को भाई? पैनक्रियाज सिक्रेट करता है हमारे इंसुलिन को। सेकंड आपसे पूछ रहा है development of moustache and beard in human males, तो it is the testosterone that is actually secreted in male, ठीक है। कौन सा हार्मोन है हमारा? टेस्टोस्टेरोन हमारे पास हार्मोन है बेसिकली, जो कि कौन रिलीज करता है? टेस्टिस रिलीज करती है। कौन रिलीज करता है? टेस्टिस रिलीज करती है मेल के केस में, and this is responsible for the secondary sexual characters, या बोल सकते हो जो चेंजेस प्यूबर्टी के टाइम पे आते हैं उन सब के लिए, स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, ठीक है, testosterone is responsible. Metabolism of carbohydrate, fat and protein, so it is the thyroxine that is released. कौन सा हार्मोन है हमारे पास यहाँ पे? थायरोक्सिन है जो रिस्पॉन्सिबल है। कौन रिलीज करता है? थायराइड ग्लैंड रिलीज करता है, ठीक है ना। कौन रिलीज करेगा? थायराइड ग्लैंड रिलीज करेगा। क्लियर है? So this is about your forty third question that we have. Coming to the forty fourth question, ठीक है, and the last question of this particular chapter, ठीक है, क्योंकि इसके बाद हम प्लांट वाला जो पार्ट है, ठीक है, उसको पढ़ेंगे, उसको समझेंगे। क्लियर है? चलिए, तो name one organ Each where growth hormone is synthesized in man in the plant. आपको वो ऑर्गन बताना है, वो पार्ट बताना है जहाँ पे ग्रोथ हार्मोन सिंथेसाइज होता है ह्यूमन के केस में भी, ठीक है, एंड प्लांट के केस में भी। तो अगर मैं ह्यूमन की बात करूँ तो ह्यूमन के अंदर ब्रेन में मेरे पास एक ग्लैंड प्रेजेंट है जिसका नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड। क्या नाम है जिसका? पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड क्या करता है? पिट्यूटरी ग्लैंड बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए? हमारे ग्रोथ हार्मोन के लिए। सो यहाँ पे रीजन कौन सा हो गया? पिट्यूटरी ग्लैंड, जो कि कहाँ पे लोकेटेड है? हमारे ब्रेन में लोकेटेड है। वहीं पे अगर मैं प्लांट की बात करती हूँ बेटा, तो प्लांट के अंदर कहाँ हो रहे हैं ग्रोथ हार्मोन, कहाँ पे सिक्रेट होते हैं? तो यहाँ पे डिफरेंट लोकेशंस है, जैसे कि टिप पे भी हो सकते हैं, ठीक है, tip of root and shoot हो सकता है, ठीक है। कौन सा है हार्मोन यहाँ पे हमारा? ऑक्सिन है, which is actually a growth hormone that is actually release, ठीक है। तो इस पार्ट को हम वहीं पे डील करेंगे, ठीक है। अब इसको छोड़ देते हैं, तो हम यहाँ यहाँ पे फोकस करते हैं मेनली, ठीक है। इसके बाद और भी जगहें हैं, जिब्रेलिन्स अलग जगह पे मिलता है आपको, ठीक है, साइटोकाइनिन अलग मिलता है, तो we will see, we will come to that, ठीक है। अच्छा, फिर है list the sequence of events that occur when a flower is exposed to unidirectional light. Okay, so this again is the question that is related to your plant, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे ना हमारे पास ह्यूमन था इसलिए मैन था इसलिए क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, because it is a mixed question, ठीक है। एग्जाम में ऐसे कोई डिफरेंशिएशन तो होता नहीं है, है ना। एग्जाम में तो कलेक्टिवली क्वेश्चन आता है हमारा, दोनों से मिक्स होकर, that is why the question is there, ठीक है। एंड मैक्सिमम लोगों को तो इसका आंसर पता ही होगा, ठीक है। तो ये बेसिकली फोटोट्रोपिज्म की बात कर रहा है, जो किसकी वजह से होता है, ऑक्सीजन की वजह से होता है, ठीक है। तो फोटोट्रॉपिक मूवमेंट है बेसिकली यहाँ पे। अब ये होती कैसे है, ठीक है ना, कैसे हार्मोन्स, कैसे ऑक्सीजन इसमें हेल्प कर रहा है, बेंडिंग कैसे हो रही है, ठीक है ना। जब यूनिडायरेक्शनल लाइट फॉल करा रहे हैं हम, कैसे बेंडिंग होती है, तो इन चीजों को हम हमारे नेक्स्ट जो हमारा वीडियो रहेगा जहां पे हम बात करेंगे control एंड कोऑर्डिनेशन प्लांट्स के बारे में, वहां पे हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। So these are all the expected questions, ठीक है। आप बोल सकते हो कि ये जितने पॉसिबल क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते थे हर एक टॉपिक से, वो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं, चाहे वो फिर एमसीक्यू की फॉर्म में हो, चाहे फिर वो टू मार्कर हो, थ्री मार्कर हो या फाइव मार्कर हो, ठीक है। तो सारी पॉसिबिलिटीज जो है वो यहाँ पे हम लोग देख चुके हैं। एंड सी, ये एक तरीका भी है एक क्विक रिवीजन का, ठीक है। इससे सिर्फ आपका ऐसे नहीं कि क्वेश्चन देखना सीख रहे हो, आपको रिवीजन साथ साथ में हो रही है, ठीक है ना। जहां पे आपने जो पढ़ा आप उसको अप्लाई करना है यहाँ पे सीख रहे हो, ठीक है। So this is about your last question and we are ending this session है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हमारा वीडियो रहेगा वहां पे हम क्या करेंगे, वहां पे हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, हमारे प्लांट्स के बारे में, ठीक है जी, कि प्लांट्स के अंदर कैसे हार्मोन्स काम करते हैं, ठीक है, क्या क्या टाइप के मूवमेंट्स हमारे प्लांट्स के अंदर होते हैं, ठीक है, और ये जो मूवमेंट्स है हमारे, ठीक है, कैसे ये मूवमेंट्स ग्रोथ रिलेटेड होते हैं और ग्रोथ रिलेटेड नहीं होते हैं, ठीक है। तो इतना जितना पढ़ लिया है प्लांट जो ह्यूमन वाला पार्ट है बेसिकली, ठीक है, उसको पढ़ो अच्छे से, just give it a quick read from your NCERT, ठीक है।
एंड इन क्वेश्चंस को लगाओ यहाँ पे, पीडीएफ आपको इसका मिल जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या पिन कमेंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके गो थ्रू करो उसको and just set a timer for, uh, 3 hour and just try to do these questions, ठीक है। डेफिनेटली आपको बेनिफिट देगा, नॉट ओनली फॉर योर अभी वाले exam but in for future also, because see punctuality बहुत इंपॉर्टेंट होती है, चाहे वो किसी भी एग्जाम के लिए क्यों ना हो। क्लियर है? तो चलो इसी एंड के साथ नोट, अ, हम ये जो पूरा वीडियो है हमारा, ठीक है, इसको एंड करते हैं यहाँ पे। आपसे मुलाकात होगी दोबारा फिर से, जहाँ पे हम बात करेंगे control एंड कोऑर्डिनेशन प्लान्स के बारे में। Till then take care, bye bye.